Hi guys, welcome back to my channel all in help and tricks. तो गाइस आज के वीडियो में आप लोगों को मैं लोन एप्लीकेशन का review दूंगा। इस एप्लीकेशन का नाम है Budgettree। तो कैसी एक नया एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के ऐड आप लोगों को यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम और काफ़ी सारे जगह पे दिखने को मिल जाएगा। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि ये एप्लीकेशन three thousand six hundred rupees से लेकर ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड करता है और टेन्योर डे प्रोवाइड करता है नाइन्टी सिक्स डेज से लेकर three hundred sixty five days तक। और इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट है फाइव परसेंट से लेकर टेन परसेंट। और इस एप्लीकेशन की एलिजिबिलिटी की बात करें तो इंडियन सिटीजन होना चाहिए, एटीन ईयर्स से लेकर सिक्सटी ईयर्स ओल्ड होना चाहिए और साथ में एक मंथली इनकम सोर्स होना चाहिए। तो गाइस इस एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी लिया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सब एप्लीकेशन है कि नहीं। और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन लेते हैं तो आगे जाके क्या क्या हो सकता है नहीं हो सकता है, इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। तो गाइस Budget tree loan application को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस आएगा लॉगिन का। लॉगिन करने के बाद आप लोगों को कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करना होगा। बेसिक डिटेल्स फिल करने के बाद प्रोवाइड करना होगा KYC documents. KYC documents provide करने के बाद प्रोवाइड करना होगा emergency contact number. Emergency contact number provide करने के बाद लास्ट में फिल करना होगा बैंक डिटेल्स। तो गाइस सारी डिटेल्स फिल करने के बाद स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी सारे लोन एप्लीकेशन लोन के लिए प्रेफर किया जाएगा। तो कोई भी लोन एप्लीकेशन चूज करने के बाद आ जाएगा लोन डिटेल्स का ऑप्शन। तो ये पे लोन अमाउंट देख सकते हैं three thousand five hundred rupees और जो टेन्योर प्रोवाइड करेगा सिर्फ सेवन डेज के लिए। और जीएसटी और सर्विस फी काट के जो लोन अमाउंट बैंक खाते में रिसीव होगा two thousand two hundred seventy five rupees. और नीचे आप लोगों को सबमिट का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो ये पे क्लिक करने के बाद आप लोगों का एप्लीकेशन चला जाएगा अंडर review पे। तो कहीं सभी बात ये कि अगर आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिविल अच्छा है, तो आप लोगों को इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन मिल जाएगा। तो गाइस अभी आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि application three thousand six hundred rupees से लेकर ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ तक के लोन प्रोवाइड करता है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से जितने सारे लोन एप्लीकेशन प्रेफर किया जाता है सारे के सारे loan application three thousand five hundred rupees तक के लोन प्रोवाइड करता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन नाइन्टी सिक्स डेज से लेकर थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव डेज तक टेन्योर डे प्रोवाइड करता है। बट गाइस ये एप्लीकेशन सिर्फ और सिर्फ सेवन डेज के लिए टेन्योर डे प्रोवाइड करता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन के इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही कम है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। और गाइस अगर आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन पे लोन लेते हो, लोन को टाइमली किसी भी कारण रिपेमेंट नहीं कर पाते तो लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा। जैसे कि इस टाइप के सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए edited nude picture contact list में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर पर सेंड करता है। और गाइस इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल करके धमकी देता है, एबुसिव लैंग्वेज यूज़ करता है। तो गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए ऐसे बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले loan application RBI guideline follow नहीं करता है, लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट और सर्विस भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन्योर डे प्रोवाइड करता है सिर्फ सेवन डेज के लिए। और गाइस इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर वायरल करने की धमकी देता है, डेटा लीक करने की धमकी देता है। और गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एक ही तरीके का इस्तेमाल करता है, वो होता है हैरेसमेंट और ब्लैकमेल।
और कैसे अगर आप लोग Budget tree loan एप्लीकेशन पे लोन लेते हैं और लोन रिपेमेंट करने के बाद भी ये एप्लीकेशन अपडेट नहीं करता है, फिर अगर आप लोग इस एप्लीकेशन के साथ कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करेंगे तो कॉन्टैक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस लोन एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर कोई नंबर दिखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ एक ईमेल दिखने को मिलेगा। अगर आप लोग इस ईमेल पर कॉन्टैक्ट करेंगे तो आप लोगों को किसी भी तरह की रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। तो अगर भी बात है कि Budget tree loan application loan के लिए सब एप्लीकेशन है कि नहीं, तो गाइस इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन आंसर और इसके होता है, इसका काफ़ी सारे कारण मैं ऑलरेडी इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को बता चुका हूँ। और कैसे अगर कोई इस एप्लीकेशन पे लोन लेने के लिए सोच रहे हैं तो कैसे आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि अगर आप लोग इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेंगे तो आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। और कैसे आप लोग बहुत आसानी से पता कर सकते हैं कि कौन सी एप्लीकेशन रियल है और कौन सी एप्लीकेशन फर्जी है। तो कोई भी लोन एप्लीकेशन के कॉन्टैक्ट डिटेल्स चेकआउट कीजिए। कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे अगर email address Gmail dot com और याहू डॉट कॉम पे रहता है तो वो सब एप्लीकेशन फर्जी होता है। और अगर जो लोन एप्लीकेशन रियल होता है उस एप्लीकेशन के email address Gmail dot com और याहू डॉट कॉम पे नहीं रहता है। जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को मैं एग्जाम्पल के तौर पे मनीव्यू लोन एप्लीकेशन की ईमेल एड्रेस दिखाऊंगा, loans at the rate Moneyview dot in. तो कैसे अगर इस टाइप का ईमेल एड्रेस रहता है तो वो सब एप्लीकेशन रियल होता है। तो कैसे ऐसे करके भी आप लोग पता कर सकते हैं कि कौन सी लोन एप्लीकेशन रियल है और कौन सी लोन एप्लीकेशन फर्जी है। और एक चीज़ गाइस, अगर कोई इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेते हैं, suppose three thousand five hundred rupees का लोन लिया है और सेवन डेज के अंदर ओवरड्यू चार्जेस लगा के रिपेमेंट अमाउंट डबल हो जाता है। और गाइस अगर कोई इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेने के बाद लोन रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाता है। जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेंड किया जाता है। लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों का डेटा का मिसयूज़ किया जाता है। तो अगर इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, उस एप्लीकेशन से आप लोग डरे मत, उस एप्लीकेशन के एक भी पैसा रिपेमेंट मत कीजिए, उस एप्लीकेशन के खिलाफ जाके एक साइबर क्राइम कंप्लेन कर दीजिए। और के साइबर क्राइम कंप्लेन करने के बाद आप लोगों को एक कंप्लेन कॉपी मिल जाएगा। उस कंप्लेन कॉपी को आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर पर सेंड कीजिए और बोल दीजिए कि ये एप्लीकेशन फर्जी है और ये एप्लीकेशन इस तरीके से लोगों के साथ स्कैम करता है। तो अगर इससे क्या होगा, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर होगा सारे के सारे नंबर को उस एप्लीकेशन के बारे में पता चल जाएगा कि वो एप्लीकेशन फर्जी है और वो एप्लीकेशन किस तरीके से लोगों के साथ स्कैम करता है। और किसी अगर कोई ऑलरेडी इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेके फंस चुका है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को कॉल करके परेशान किया जा रहा है, तो इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का सोल्यूशन ये है कि थ्री डेज से लेकर टेन डेज तक अपना सिम कार्ड को ऑफ कीजिए। फिर जब लोग टेन डेज बाद अपना सिम कार्ड को ओपन करेंगे तो आप लोग खुद देखेंगे कि इस टाइप का लोन एप्लीकेशन से कॉल आना बंद हो गया है। और एक सोल्यूशन है इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का, वो ये है कि ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल को ब्लॉक कीजिए। तो इससे क्या होगा, अननोन नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली काट जाएगा। और कैसे अभी आप लोगों का मन में इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन को लेकर काफ़ी सारे सवाल आ सकते हैं कि इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ लीगल एक्शन ले पाएगा, आपका सिबिल खराब कर पाएगा। तो इसमें आप लोगों को बता देता हूँ कि इस टाइप का सेवन वाले loan application N B F C register, R B I register नहीं होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन इलीगल होता है, आरबीआई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाएगा, आपका सिबिल खराब नहीं कर पाएगा। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है, वो होता है हैरेसमेंट और ब्लैकमेल। तो अगर इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आंसर और इसकी होता है और आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे।
और गाइस इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन की पॉजिटिव review देख के आप लोग कभी भी लोन के लिए अप्लाई ना करें, क्योंकि इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन के बारे में प्ले स्टोर में जितने सारे पॉजिटिव review दिखने को मिलेगा खुद एप्लीकेशन वालों की तरफ से किया जाता है। तो गाइस मैं इसीलिए हर बार बोलता हूँ कि कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले प्ले स्टोर में जाकर उस एप्लीकेशन के one star rating review checkout कीजिए और साथ ही साथ यूट्यूब पे भी उस एप्लीकेशन की review चेकआउट कीजिए, फिर जाके उस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। तो अगर इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आनसेफ और फर्जी होता है और आप लोग इस टाइप का लोन ऐप से सावधान रहे। और एक चीज़ है, अगर कोई ऑलरेडी इस एप्लीकेशन पे लोन ले चुका है और ये एप्लीकेशन ज़्यादा ओवरड्यू चार्जेस लेता है और लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए अगर आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है तो आप लोग इस एप्लीकेशन के खिलाफ एक साइबर क्राइम कंप्लेन कर दीजिए। और गाइस अगर किसी को लोन के रिलेटेड कोई इशूज़ या कोई प्रॉब्लम होता है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक आप लोगों को दिखने को मिल जाएगा, तो आप लोग इंस्टाग्राम के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और गाइस अगर किसी को अर्जेंट पैसे की जरूरत है, ज़्यादा लोन डिमांड चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को काफ़ी सारे best RBI register loan application का लिंक दिखने को मिल जाएगा और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर सही था इसका एक छोटा तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।